जय हिंद फ्रेंड, आज की टॉपिक है mahatma gandhi, जो कि 1945 से 47 के बीच में, 1915 से 47 के बीच में टॉप 40 क्वेश्चन हम देखेंगे। mahatma gandhi से टॉप 40 क्वेश्चन हम देखेंगे, जो कि आपके आने वाले हर एग्जाम के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली फ्रेंड। जिससे कि आज का टॉप क्वेश्चन है, mahatma gandhi को अर्धनंगा फकीर किसने कहा था? और सेकंड है, साबरमती आश्रम कहाँ पर स्थित है। ठीक है, इससे संबंधित टोटल हम 40 एमसीक्यू देखते हैं, जो कि आपके आने वाले हर एग्जाम के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। आज का मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है, mahatma gandhi को अर्धनंगा फकीर किसने कहा था? बताना है, mahatma gandhi को अर्धनंगा फकीर किसने कहा था? किसने कहा था इनको? तो विंस्टन चर्चिल ने। विंस्टन चर्चिल ने mahatma gandhi को अर्धनंगा फकीर कहे थे। किसने कहे थे? विंस्टन चर्चिल ने कहे थे, ध्यान रखेंगे। इसके बारे में देख लेते हैं। विंस्टन चर्चिल ने मोहनदास गांधी को अर्धनग्न फकीर कहा, जबकि गांधी ने इस अभिव्यक्ति को प्रशंसा के रूप में माना था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। 2 क्या है यहाँ पे कि mahatma gandhi ने किस वर्ष, mahatma gandhi ने किस वर्ष प्रसिद्ध नमक मार्च का नेतृत्व किया था? यानी किस वर्ष में, वर्ष का मार्च महीना में नम, प्रसिद्ध नमक का नेतृत्व किया था। कब किया था? तो 1930 में किया था। कब? 1930 ईस्वी में mahatma gandhi ने प्रसिद्ध नमक मार्च का नेतृत्व किया था। कब? 1930 में। ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन को भी। इसके बारे में देख लेते हैं हम कि नमक मार्च, जिसे दांडी मार्च या नमक सत्याग्रह भी कहा जाता है, मार्च अप्रैल 1930 में मोहनदास यानी कि mahatma gandhi के नेतृत्व में भारत में प्रमुख अहिंसक विरोध कार्रवाई की थी। ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर थ्री, थ्री का है, वकील बनने से पहले, वकील बनने से पहले म-, अ, गांधी जी ने कानून की शिक्षा कहाँ से ली थी? बताना है। जब वकील बने थे उससे पहले गांधी जी ने कानून की शिक्षा कहाँ से ली थी? कहाँ से लिए थे गांधी जी? तो इनर टेम्पल लंदन से लिए थे। कहाँ से? इनर टेम्पल जो कि लंदन में पड़ता है, वहाँ से गांधी जी ने वकील बनने से पहले अपना कानून की शिक्षा लिए थे। इनर टेम्पल लंदन में है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर फोर, फोर क्या है, 1915 में जब गांधी जी भारत लौटे तो उनके अभिमान का मुख्य कारण क्या था? क्वेश्चन कर रहा है कि 1915 में जब गांधी जी भारत लौटे तो उनका अभिमान का मुख्य कारण क्या था? तो भूमि कर में कमी, भूमि कर में कमी उनका अभिमान का मुख्य कारण था। ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन को भी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 5, अपने राष्ट्रव्यापी अभियानों में गांधी जी का प्राथमिक लक्ष्य क्या था? अपने राष्ट्रव्यापी अभियानों में गांधी जी का प्राथमिक लक्ष्य क्या था? तो गांधी जी का प्राथमिक लक्ष्य क्या था? स्वराज प्राप्त करना था। ठीक है, ध्यान रखिएगा, अपने राष्ट्रव्यापी अभियानों में गांधी जी का प्राथमिक लक्ष्य स्वराज प्राप्त करना था।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स। सिक्स क्या है यहाँ पे कि भारत की स्वतंत्रता के लिए, भारत की स्वतंत्रता के लिए अपने अभिमान में Mahatma Gandhi के प्रतिरोधक का प्राथमिक तरीका क्या था। क्वेश्चन समझिए कि भारत की स्वतंत्रता के लिए अपने अभिमान में Mahatma Gandhi के प्रतिरोध का प्राथमिक तरीका क्या था। यहाँ पे अहिंसक प्रतिरोधक था। इसका प्राथमिक तरीका क्या था, अहिंसक प्रतिरोधक था। ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन को भी। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। सेवन क्या है, ये कथन किसने कहा, जी ऐसे जियो कि तुम कल मरने वाले हो, ऐसी सीखो कि तुम हमेशा के लिए जीने वाले हो। इन्होंने किसने कहा था, ध्यान से बताना है इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन है इसमें कि किसका कथन है, ऐसे जियो कि तुम कल मरने वाले हो, ऐसे सीखो कि तुम हमेशा जीने वाले हो। तो किसने कहा था, तो Mahatma Gandhi ने कहा था। किसने कहा था ये कथन, Mahatma Gandhi का ये दिया हुआ है, ध्यान रखें किसका, Mahatma Gandhi का। क्वेश्चन नंबर एट, उन्नीस सौ चौदह में गांधी जी के लिए पहली बार सम्मानजनक उपाधि महात्मा किस देश में लागू की गई। क्वेश्चन कर रहे हैं उन्नीस सौ चौदह में गांधी जी के लिए पहली बार सम्मानजनक उपाधि महात्मा किस देश में लागू की गई थी। किस देश में लागू की, दक्षिण अफ्रीका में लागू की गई थी। महात्मा जो है ये किस देश में लागू की गई थी, दक्षिण अफ्रीका में लागू की गई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसक दिवस कब मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है, तो दो अक्टूबर का मनाया जाता है। दो अक्टूबर का गांधी जयंती भी मनाया जाता है, ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन को भी। देखते हैं यहाँ पे शिक्षा और जन शिक्षा और जन जागरूकता के माध्यम से अहिंसा को बढ़ावा देने के लिए हर साल दो अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है। दो हज़ार सात में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस की स्थापना के लिए A R E S sixty one और two seventy one resolution pass किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन। टेन क्या है, Mahatma Gandhi और उनके स्वयं सेवकों ने दांडी मार्च कब शुरू किया? तो उन्नीस सौ तीस में। कब? उन्नीस सौ तीस में दांडी मार्च शुरू हुआ था, ध्यान रखना है इस क्वेश्चन को। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, गांधी जी को किस उम्र में में, में बुलाया गया और वो वकील बन गए? तो बाईस वर्ष के उम्र में वो इंडिया आए और वो क्या बन गए थे, वकील बन गए थे। बाईस वर्ष की उम्र में ही गांधी जी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, उन्नीस सौ पंद्रह में भारत लौटने से पहले गांधी जी कितने समय तक दक्षिण अफ्रीका में रहे थे? तो इक्कीस वर्ष तक रहे थे। कितने? इक्कीस वर्ष तक रहे थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन में हम आते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। थर्टीन क्या है? साबरमती आश्रम कहाँ पर स्थित है? साबरमती जो आश्रम है कहाँ पर स्थित है? तो साबरमती आश्रम अहमदाबाद में स्थित है। कहाँ पे? अहमदाबाद में स्थित है साबरमती आश्रम। देखते हैं इसके बारे में। सत्याग्रह आश्रम का निर्माण Mahatma Gandhi ने मई 25 मई 1915 को अहमदाबाद में अपना पहला आश्रम के रूप में किया था। जब वे अपने 25 साथियों के साथ दक्षिण अफ्रीका से भारत आए थे। बाद में इसे जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ सत्रह में साबरमती के किनारे, साबरमती नदी के किनारे स्थानांतरित कर दिया गया था और साबरमती आश्रम का नाम दिया गया था। ये बहुत ही अच्छा पॉइंट है, यहाँ से आप स्क्रीनशॉट या नोट डाउन करते चलेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, उन्नीस सौ तीस में गांधी जी ने ब्रिटिश द्वारा लगाए गए नमक कर को चुनौती देने के लिए क्या कार्रवाई की? तो 400 किलोमीटर डांडी नमक मार्च का नेतृत्व कर किए थे गांधी जी। क्या कहते हैं? उन्नीस सौ तीस में गांधी जी ने ब्रिटिश द्वारा लगाए गए नमक कर को चुनौती देने के लिए क्या कार्रवाई की थी? तो 400 किलोमीटर डांडी नमक मार्च का नेतृत्व करना पड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। फिफ्टीन क्या है? Mahatma Gandhi द्वारा शुरू किए गए असहयोग आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? Mahatma Gandhi जो असहयोग आंदोलन शुरू किए थे उसका मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इसका मुख्य उद्देश्य था ब्रिटिश शासन में पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त करना था। ब्रिटिश शासन में पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए Mahatma Gandhi द्वारा असहयोग आंदोलन पर प्रस्तावित किया गया था। यहाँ पर देखते हैं असहयोग आंदोलन का उद्देश्य औपनिवेशिक और आर्थिक और शक्ति संरचना को चुनौती देना था और ब्रिटिश अधिकारियों को स्वतंत्रता आंदोलन के मांगों पर ध्यान करने के लिए मजबूर होना पड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। सिक्सटीन क्या है? गांधी जी 1942 में अपने उपनिवेश विरोधी राष्ट्रवाद प्रयासों का तहत क्या आह्वान किया था? तो अंग्रेज को भारत छोड़ देना, ये प्रस्तावित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवेंटी देखते हैं। सेवेंटीन क्या है यहाँ पे कि 1940 के दशक की शुरुआत में गांधी जी ने स्वतंत्रता भारत के दृष्टिकोण को किस चुनौती का सामना करना पड़ा? तो मुस्लिम राष्ट्रवाद का सामना करना पड़ा था। किसका? मुस्लिम राष्ट्रवाद का सामना करना पड़ा था। ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर हम देखते हैं एटीन। उन्नीस सौ तीस में गांधी जी के सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? गांधी जी उन्नीस सौ तीस में गांधी जी के सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो भारत छोड़ो आंदोलन के समय हुआ था। ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन को भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। नाइनटीन क्या है? अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में ब्रिटेन ने भारत को क्या अनुदान दिया? अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में ब्रिटेन ने भारत को क्या दिया अनुदान में? तो स्वतंत्रता दिया था, क्योंकि अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत क्या हुआ था? स्वतंत्र राज्य बन गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, Mahatma Gandhi दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? तो 1915 में लौटे थे। 1915 में Mahatma Gandhi दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। कब लौटे थे? 1915 ईस्वी में लौटे थे। Mahatma Gandhi यानी गांधी जी 1915 में अ-, अ-, अस्थायी रूप से भारत लौटा और गोपाल कृष्ण गोखले का अपना गुरु बनाकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हो गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर 21, Mahatma Gandhi द्वारा शुरू किए गए असहयोग आंदोलन का मुख्य उद्देश्य तो ब्रिटिश शासन में पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त करना। ये रिपीटेड क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम आते हैं यहाँ पे, 1930 में गांधी जी के सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो दांडी मार्च यानी नमक मार्च के द्वारा शुरू हुई थी। ये भी रिपीटेड क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, गांधी जी ने खिलाफत आंदोलन में कैसे भाग लिया? गांधी जी ने खिलाफत आंदोलन में कैसे भाग लिया बताना है। तो खिलाफ, अ, उन्होंने आ-, आंदोलन में सहायक भूमिका निभाई थी, इसीलिए वो भाग लिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, गांधी जी की अहिंसा और सविनय अवज्ञा अवज्ञा विचारधारा किसकी शिक्षाओं से काफ़ी प्रभावित था? तो हेनरी डेविड थोरो से ज़्यादा प्रभावित था। किसके? हेनरी डेविड थोरो द्वारा। ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखते हैं यहाँ पे, जेल में रहते हुए गांधी जी ने उन्नीसवीं सदी के अमेरिकी लेखक हेनरी डेविड थोरो का निबंध सविनय अवज्ञा आंदोलन, गांधी जी ने अन्याय के साथ सहयोग करने से अहिंसक तरीके से इनकार करने की अपनी रणनीति का वर्णन करने के लिए सविनय अवज्ञा शब्द को अपनाया, लेकिन उन्होंने संस्कृत शब्द का सत्याग्रह यानी सत्य के प्रति प्राथमिकता दी थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, question number twenty six, twenty five, विभाजन के बाद, विभाजन के बाद किस क्षेत्र में धार्मिक लोगों का विस्थापन हुआ? तो पंजाब और बंगाल में धार्मिक लोगों का बहुत ज़्यादा विस्था-, ए, विस्थापन हुआ था विभाजन के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर 26, Mahatma Gandhi का हिंद स्वराज का तत्व क्या है? तो पश्चिमी आधुनिकता के एक के आलोचन ये हिंद स्वराज के ये एक तत्व है Mahatma Gandhi द्वारा। अगला देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 27, इनमें से किसने अप्रैल 1930 में नमक कानून तोड़ने के लिए तंदौर तट पर एक अभियान संगठित किया था? तो सी रामगोपालाचारी ने नमक कानून तोड़ने के लिए तंदौर तट पर एक संगठित का अभियान चालू किए थे। ध्यान रखेंगे सी रामगोपालाचारी। Mahatma Gandhi को अर्धनंगा फकीर किसने कहा? Mahatma Gandhi को अर्धनंगा फकीर विंस्टन चर्चिल ने कहा था। किसने कहा था? विंस्टन चर्चिल ने Mahatma Gandhi को अर्धनंगा फकीर कहा था। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर 29, Mahatma Gandhi ने भारत में अपना पहला जन भाषण कहाँ दिया था? तो वाराणसी में दिया था। कहाँ पे? वाराणसी में दिया था अपना जनभाषण भाषण। अगला देखते हैं 30 क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, निम्नलिखित में से किसने सत्याग्रह शब्द को गढ़ा? Mahatma Gandhi ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण अफ्रीका के किस रेलवे स्टेशन पर Mahatma Gandhi को ट्रेन से फेंक दिया गया था? तो पीटर्सबर्ग, पीटर्सबर्ग एक स्टेशन है दक्षिण अफ्रीका में, जो कि चलती ट्रेन से रेलवे से Mahatma Gandhi को फेंक दिया गया था। अगले क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, निम्नलिखित में से किसने 1946 के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किया था? तो सर पैथिक लॉरेंस है। सर पैथिक लॉरेंस ने 1946 में कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किया था। अगला देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, इन व्यक्तियों में से कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं है? तो विलियम वुड नहीं है, ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन को भी। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष बना? तो जे बी कृपलानी बने थे। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड, धन्यवाद।